हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Decode Indian. तो यहाँ पे Madhya Pradesh के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा के द्वारा राज्य के असेंबली में Freedom of Religion Bill को पेश किया गया है। अब इस बिल के ऊपर डिस्कशन होगा, एमएलएज अपनी राय रखेंगे, उसके बाद या तो इस बिल को पास किया जाएगा तब ये कानून बन जाएगा, या तो इसे रद्द किया जा सकता है। Madhya Pradesh की सरकार के द्वारा कुछ दिनों पहले ही एंटी कन्वर्जन ऑर्डिनेंस को पास किया गया था, राज्य की जो गवर्नर है उनसे परमिशन मिलने के बाद, और इसी एंटी कन्वर्जन ऑर्डिनेंस का नाम है Freedom of Religion Bill. तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या है इस पूरे बिल के अंतर्गत जो प्रोविजंस हैं उसके बारे में। Madhya Pradesh की सरकार के द्वारा कहा गया है कि इस पूरे कानून को लाने का मेन ऑब्जेक्टिव है फोर्स रिलीजियस कन्वर्जन को रोकना, यानी कि जोर जबरदस्ती से किसी का अगर धर्मांतरण कराया जा रहा है तो उस बात को रोकना, चाहे वो कन्वर्जन सिर्फ शादी के आधार पर कराया जा रहा है या फिर फोर्स का इस्तेमाल करके कराया जा रहा है या फिर जो सच्चाई है उसको मिस रिप्रेजेंट करके कराया जा रहा है, तो उस चीज़ को यहाँ पे रोकना इस जो पूरे कानून है उसका मेन ऑब्जेक्टिव है और इसीलिए इस कानून को लाया गया है। अब जानते हैं कि इसके प्रोविजंस क्या-क्या हैं। तो सबसे पहला यहाँ पे प्रोविज़न है कि जो भी व्यक्ति अपने धर्म को कन्वर्ट करना चाहता है अपने मर्जी के अनुसार, अपने मर्जी से, किसी का भी दबाव नहीं है उसके ऊपर, और उस पूरे प्रोसेस को जो भी प्रीस्ट कराएगा, जो भी गुरु होगा, जो भी किसी धर्म पर्टिकुलर धर्म का गुरु है वो करा रहा है, तो उस गुरु को, उस प्रीस्ट को यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को 60 दिनों पहले इन्फॉर्म करना होगा, 60 दिनों पहले कि यहाँ पे कन्वर्जन होने वाला है। दूसरे प्रोविज़न के अनुसार अगर कोई व्यक्ति ऐसा करता है और जो भी इस कानून का प्रोविज़न है उसको तोड़ता है तो उसे यहाँ पे 1 से 5 साल तक की सज़ा हो सकती है और पच्चीस हज़ार रुपये तक का जुर्माना उसे देना पड़ सकता है। उसके अलावा जो भी प्रीस्ट है अगर वो 60 दिनों पहले इन्फॉर्म नहीं करता है डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को तो उसे 3 से 5 साल तक की सज़ा हो सकती है और उसे पचास हज़ार रुपये तक का पेनल्टी देना पड़ सकता है। इसके अलावा अगर जो कन्वर-, कन्वर्जन हो रहा है उसमें कोई माइनर है, वुमेन है या फिर शेड्यूल्ड कास्ट या फिर शेड्यूल्ड ट्राइब का कोई व्यक्ति है तो यहाँ पे इसका जो पनिशमेंट है वो 2 साल का होगा, 2 से 10 साल तक का पनिशमेंट यहाँ पे हो सकता है और जो मिनिमम पेनल्टी है वो पचास हज़ार रुपये होगी। इन सब के अलावा अगर कोई मिस रिप्रेजेंट करके तथ्यों को ऐसा कर रहा है, कन्वर्जन कर रहा है, तो उसे 3 से 10 सालों तक की सज़ा हो सकती है, 10 साल की, और यहाँ पे पेनल्टी यहाँ पे पचास हज़ार रुपये उसे देने पड़ेंगे। उसके अलावा अगर कोई मास कन्वर्जन करा रहा है, एक साथ बहुत लोगों का कन्वर्जन करा रहा है, तो उसे 5 से 10 साल तक की सज़ा हो सकती है और मिनिमम पेनल्टी यहाँ पे उसे 1 लाख रुपए देना पड़ सकता है। उसके अलावा कोई भी अगर ऑफेंडर है जो कि, अ, एक ही चीज़ को, जैसे कि पहले उसने एक गलत काम कर दिया है किसी गलत तरीके से किसी का धर्म परिवर्तन करा के, और वही काम को वो दोबारा कर रहा है, तो इस केस में भी उसे पाँच से दस साल की सज़ा हो सकती है। इन सब के अलावा यहाँ पे एक और बात है कि पुलिस ऑफिसर को यहाँ पे राइट नहीं है कि वो अपनी इच्छा से एक्शन ले सकता है। Police officer can not take suo motu action. तो यहाँ पे वो अपनी इच्छा से कोई भी अगर कन्वर्जन हो रहा है तो उसमें एक्शन नहीं ले सकता है। ये एक्शन लेने का अधिकार किसके पास है? तो जो पेरेंट्स हैं, सिबलिंग्स हैं, जो भी अपना धर्म परिवर्तन करा चुका है, उसके जो पेरेंट्स हैं, माता पिता, जो उसके भाई बहन हैं, उनके पास ये अधिकार दिया गया है कि वो नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में जा कर के रिपोर्ट कर सकते हैं इसके खिलाफ। उसके अलावा जो गार्डियन है उनको यहाँ पे एक एम्पावर किया गया है कि वो कोर्ट में जाकर के अप्रोच कर सकते हैं कि जो भी ये किया गया है कन्वर्जन वो एक ऑफेंस है, और यहाँ पे वो पुलिस स्टेशन में जाके रजिस्टर्ड करवा सकते हैं इस कंप्लेन को। और क्या क्या प्रोविज़न है इसके अंतर्गत? तो इस पूरे ऑफेंस को यहाँ पे कॉग्निजेबल बताया गया है, यानी कि इसे क्राइम के तौर पर लिया जाएगा और इसे नॉन बेलेबल भी बताया गया है। जब तक किसी व्यक्ति पे आरोप लगा है कि उसने किसी का धर्म परिवर्तन कराया है गलत तरीके से, और वो आरोप जब तक ये मिट नहीं जाता है उस पे से, तब तक उसे बेल यहाँ पे नहीं दिया जा सकता है। और यहाँ पे है कि इस पूरे इन्वेस्टिगेशन को सब इंस्पेक्टर से नीचे कोई भी नहीं इसे पूरा कंडक्ट करा सकता है, इसे अपने अंतर्गत इन्वेस्टिगेट कर सकता है किसी भी लोकल पुलिस स्टेशन में। उसके अलावा अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन के पास, अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन है जो कि कन्वर्जन कराती है, तो उसका लाइसेंस भी इस पूरे प्रोविजंस के, के तहत, जो भी प्रोविज़न है इसमें, उसके तहत कैंसिल किया जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में Freedom of Religion Bill 2021 MP के बारे में इतना ही था। आई होप आपको ये अच्छा लगा होगा, कुछ नई जानकारी मिली होगी। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए।